नमस्कार दोस्तों अपनी पोस्ट में आपका एक बार फिर से स्वागत है मुंबई में रहने की लागत क्या है? यह सवाल हर किसी के दिमाग में आता है तो ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि अगर आप मुंबई में रहना चाहते हैं तो खर्चा, कॉस्ट अफ लिविंग क्या होगी? मुंबई में चात्रों, यूगल, परिवारों और कुवारे रोगों के रहने के लिए लागत क्या हो सकती है? यह आज हम आपको बताएंगे आपको बतादें कि विशेवस्तू के आज़धार पर अगर आप 2BH के भी किराये पर रहते हैं तो उसका ओसतन किराया 40,000 रुपे प्रतीमा आप मान के चलिए और अगर आप 2BH के खरीदते हैं तो उसका ओसतन मुल्य करीबन 1 करोड रुपे के आसपास होगा आपको यह बतादें कि ओसतन मुल्य एवरेज कोश्ट है लेकिन इलाकों के हिसाब से यह घट और बढ़ सकती है उधारन के तौर पर अगर आप कोलावा में 2BH के खरीदने जाएंगे तो यह 2 करोड भी हो सकता है आपको बतादें कि अगर आप स्थानी यात्रा मुंबई में करते हैं यानि कि रोज पबलिक ट्रांस्पोर्ट का इस्तमाल करते हैं तो आपका एक माह का किराया करीबन करीबन 1000 रुपे के आसपास हो सकता है इसके अलावा बिजली का बिल, पानी का बिल और मेंटेनेंस कोश्ट अगर मिलाई जाए तो यह भी करीबन करीबन 5-6,000 रुपे हो सकती है अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो आप उनको स्कूल में भी डालेंगे उसका खर्चा भी आपको वहन करना होगा पैट्रोल, रेस्टोरेंट, जीवन शैली और प्रती महा विविद खर्चे मिला जुला के मुंबई में अगर आपको रहना है तो आपके पास कम से कम प्रती महा एक लाख रुपे की अर्निंग होना बेहत जरूरी है अगर आपके पास खुद का मकान नहीं है तो क्योंकि मुंबई हमेशा से ही एक महंगी सिटी रहा है और यहाँ पर गुजर बसर करने के लिए और अच्छा लाइफस्टाइल जीने के लिए आपकी अर्निंग इतनी तो होनी ही चाहिए अगर आप मुंबई में फुल टाइम जॉब कर रहे हैं तो मुंबई हमेशा से ही आपके लिए एक बेस्ट सिटी रहेगी हम आशा करते हैं यह जानकारी आपके लिए रोचक सिद्ध होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ आवशे शेयर करेंगे दोस्तों चैनल को सब सब्सक्राइब करना ना भूलें बैल बटन को जरूर दबाएं धन्यवाद